हेलो मेरे सुपरस्टार बच्चों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर स्वागत है आपका अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल Mohit Classes पर। फ्रेंड्स, आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं, समान हर वाली भिन्नों को जोड़ना व घटाना। ठीक है, तो इसके लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने सीखा था एलसीएम, लघुत्तम समापवर्तक। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका उसका लिंक मिल जाएगा, क्योंकि वो वीडियो क्लियर होगा तभी आपको भिन्न समझ में आएगी। क्योंकि आज ये वाली भिन्न तो आपको समझ में आ जाएगी, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है कोई दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन अभी जब आगे जब समान हर नहीं रहेंगे तब उसमें आप लोग को बहुत ही दिक्कत होगी। तो ठीक है मेरे समझावन दास बच्चों, मेरे सुपरस्टार बच्चों, आ जाइए हम लोग शुरू करते हैं आज हर समान हर वाली भिन्नों को जोड़ना व घटाना। ठीक, चलिए अब भिन्न होती क्या है, देखो इनको हम लिखते कैसे हैं। जैसे देखो लिखा हुआ है तीन, इसको बोलते हैं बटे पाँच, ठीक, और इसको आप लोग कहते हैं थ्री अपॉन फाइव। ठीक, देखो अब जो नीचे लिखा रहता है उसको हम लोग बोलते हैं हर, और जो ऊपर लिखा रहता है उसको हम लोग बोलते हैं अंश। इतनी बात आपको आनी चाहिए। जो नीचे रहता है उसको बोलते हैं हर। अब आपको दिक्कत होगी कि कभी भूल जाओ कि नीचे वाला हर है कि अंश है, कि ऊपर वाला हर है कि नीचे वाला अंश है, तो उसके लिए क्या करेंगे, देखो जो गांव के बच्चे होंगे, जो गांव वाले देहाती होंगे, वो बैल देखे हैं नहीं देखे? नहीं बैल देखे हुआ है तो बैल जोता जाता है कैसे, हर वो का हर कहा जाता है, का हल कहा जाता है, लेकिन हम सबों का हर कही था, हल ना हर कही था। तो वो हल जो है वो जमीन में तो चलता है कि ऊपर बदरवा में जात हो जोता है, नीचे तो हम लोग उसको चलाते हैं। तो जो नीचे चलता है वो हल होता है, वो, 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 को आप लोग जानते हो, उसको हर भी कह सकते हो। तो जो हर होता है वो नीचे चलता है। तो अगर हर नीचे चलता है तो भिन्न में जो नीचे रहेगा उसको हम लोग हर बोलेंगे। ठीक, और अंग्रेजी में अगर आप अंग्रेज हो तो आप एक का कह सकत हो, डिनोमिनेटर कह सकत हो का, और अंश का आप कह सकत हो न्यूमरेटर। डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर, हर अंश। इतनी बात क्लियर हुई, आगे बढ़ें। चलिए इसको अगर स्क्रीनशॉट मारना चाहते हो तो मार लो, कोनो दिक्कत नहीं है। चलो अब हम लोग एक क्वेश्चन लेते हैं, फिर बढ़िया से क्लियर होगा आपको। अगर लिखा हुआ है three upon two plus five upon two, ठीक है, अब ये एक भिन्न दी हुई है, बीच में प्लस लगा हुआ है, तो इसका मतलब यह हुआ कि ये भिन्न का जोड़ है। क्या है? जोड़। अगर कोई भी संख्या इसे बटे में दिखे, तीन बटे दो, पाँच बटे सात, तो ये सबको हम क्या बोलते हैं? भिन्न बोलते हैं। अब इसमें दो भिन्न है, कौन कौन सी? तीन बटे दो और पाँच बटे दो, और बीच में लगा हुआ है प्लस, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? भिन्न का जोड़। और एक बात और देखो, दोनों में ये पहली भिन्न है जिसका अंश है आपका तीन और हर है आपका दो, और दूसरी जो भिन्न है उसका अंश है पांच और हर है दो। अब आपको इसमें क्या समझ में आता है, देखने में कुछ बढ़िया कुछ समझ में आता है कोई पॉइंट? हमको ये यहाँ से समझ में आता है कि ये जो दोनों भिन्ने हैं इनका जो हर है वो समान है, और वही तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, समान हर वाली भिन्नों का जोड़ व घटाना। ठीक, तो देखो इनका हर समान है, तो अगर हर समान है और भिन्न जुड़ रही हैं तो कैसे जुड़ेंगी आज हम लोग सीखने वाले हैं, और मरते दम तक आप ये चीज भूलोगे नहीं आज के बाद। ठीक, तो देखो नीचे जो रहेगी आपकी हर, उसको आप लोग ऐसे कर लेंगे नोट, और एक ऐसे सांप घस ऐसे बड़ी के लाइन पार दी हो। ठीक, और जो कुछ ऊपर रहेगी उसको आप नोट कर लेना। यहाँ पे है थ्री तो यहाँ थ्री, और यहाँ पे प्लस है तो प्लस। अभी जब घटाना सीखेंगे, सब्ट्रैक्ट करना सीखेंगे, तो जहाँ प्लस है वहाँ माइनस कर देंगे बस। अगर ये आ गया तो वो तो खुद ही आ जाएगा, buy one get one free. ठीक, तो देखो ये फाइव है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी फाइव आ जाएगा। अब बीच में लगा है प्लस, तो इसको कौन नहीं जानता, इसको अंधे पागल और लंगड़े लूले भी बता देंगे कि थ्री और प्लस फाइव होता है एट, तो थ्री और प्लस फाइव हो जाए कतरा आठ हो जाए, तो इसका हम लिखब का आठ और बटे में दो। अब इसको आप कैंसिल करना भाई जानना चाहिए। अच्छा चलो एक वीडियो हम कैंसिल करने वाले पे भी बना देंगे आपके लिए कि संख्याओं को कैंसिल कैसे करते हैं। ठीक, तो देखो टू वन जा टू होता है और टू फोर जा एट होता है। ठीक, अगर आप लोग कैंसिल करना जानते हैं तो ठीक है, अगर नहीं जानते तो उसके लिए आपको एक वीडियो मिल जाएगा बहुत ही जल्द। अब देखो ऊपर आ गया फोर और नीचे बचा है आपका वन, और कभी भी संख्या अगर कोई भी दी हुई है तो अगर अपान में वन आ रहा है तो उसको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो फोर अपान वन को आप लिख सकते हो फोर। तो ये आपका भिन्न जो था तीन बटे दो प्लस पाँच बटे दो, इसको हमने जोड़ा तो आया कितना चार। चलिए एक नई भिन्न लेते हैं, सुंदर सी बढ़िया सी। ये बताइए कि ये समझ में आया आप लोगों को कि नहीं आया? नहीं आया तो कोई बात नहीं, फिर से समझिए। अगर कोई भिन्न आपको दी हुई है seven upon five plus eight upon five, अब देखो भिन्न का जोड़ है, प्लस लगा है मतलब ये जोड़ है, भिन्न है दोनों मतलब भिन्न का जोड़ है, और हर दोनों का समान है मतलब समान हर वाली भिन्न का जोड़ है ये। चलिए मैंने क्या बताया था, पहला काम आपको जो आपका हर रहेगा उसको ऐसे कर लेंगे नोट और एक ऐसे बड़ी सी लाइन कर देंगे, और जो कुछ ऊपर रहेगा उसको आप नोट कर लेंगे। यहाँ सेवन है, पहले वाली भिन्न का अंश आप नोट कर लेंगे, बीच में प्लस है तो प्लस, फिर दूसरे वाली भिन्न की अंश को आप नोट कर लेंगे।
अब ऊपर देखो सेवन प्लस एट हो रहा है तो सेवन और एट मतलब आठ और सात पंद्रह और बटे में पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, ये आया आपका तीन बटे एक और फिर से बटे में एक आ गया। अपान में अगर वन आ रहा है तो कोई लिखने की आवश्यकता नहीं है, तो इसको आप लिख सकते हैं थ्री। क्लियर? तो seven upon five plus eight upon five is equals to three होता है। ठीक, ये आपका आंसर हो गया। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, एक फिर से समझ लो। लिखो, जैसे लिखा हुआ है तीसरा नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है seven upon three plus eight upon three, eight upon three plus six upon three. ये अब इसमें देखो कितनी भिन्न है, तीन भिन्न है, तो कोई दिक्कत नहीं, तीन हो, चार हो, दस हो, सौ हो, हजार हो, हमें कोई मतलब नहीं। जो हर है भिन्नों का उसको हम कर लेंगे नोट, उसको हम कर लेंगे नोट, और जो कुछ भी जितने भी भिन्न हैं सबके अंश को आपस में कर लेंगे ऐड। कब? जब भिन्न के जोड़ की बात की जाएगी। ठीक है, हाँ माइनस में मत कर देना, नहीं तो सब चौपट हो जाए भाई। अब सेवन है सेवन लिख दिया, प्लस है तो प्लस, एट है तो एट, फिर प्लस, अब तीसरी वाली भिन्न है उसके भी अंश को नोट कर लो। अब ऊपर जितने भी हैं अंश सबको आपस में ऐड कर लो, तो आठ और सात पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस बटे तीन। अब इसको कैंसिल कर दो, तीन एकम तीन और तीन सत्ते इक्कीस, ये आया कितना सात बटे एक, और फिर बटे में एक लिखने की कोई आवश्यकता नहीं, आपका सेवन आ गया आंसर। क्लियर हुआ? एक और ले लो आप, जो कि आपको खुद करना है। Nine upon five plus seven upon five plus three upon five, इसको आप लोग करेंगे, वीडियो को रोक दो, आप लोग करो पहले, फिर मैं करवा रहा हूं। चलो अब देखो काम क्या है आपका, जो आपका हर है उसको कर लेंगे नोट, और हर एक भिन्न के अंश को आप ऊपर प्लस के साथ लिखते चले जाइए। इसका अंश है नौ, नौ लिख दिया, प्लस प्लस लगा दिया। यहाँ दूसरी वाली भिन्न का अंश सात है, सात लिख दिया, प्लस तीसरी वाली भिन्न का अंश है तीन, हमने तीन लिख दिया। अब ये क्या होगा, सात और तीन दस और नौ उन्नीस बटे पाँच। ये कैंसिल हो रहा है, नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसी को बोल दो आंसर उन्नीस बटे पाँच। ठीक, अब इतने का अगर आप लेना चाहें स्क्रीनशॉट तो ले सकते हैं। फिर हम लोग ले रहे हैं भिन्नों का घटाना, सीखेंगे हम लोग कैसे भिन्नों को घटाया जाता है। चलिए ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए अब हम लोग सीखने वाले हैं समान हर वाली भिन्नों को घटाना। क्वेश्चन है आपका Eight upon five minus three upon five. काम वही है जो हम लोगों ने प्लस में किया था। पहला स्टेप कि आप उस fraction की भिन्न की, भिन्न को अंग्रेजी में कहते हैं fraction, भूल गया था बताना, जान लो। अब उस भिन्न के हर को आप नोट कर लेंगे और अंश जो भी होंगे उनको आप नोट करते चले जाइए और fraction में जो भी साइन है मतलब चिन्ह, उसको एज इट इज. अब पहले वाले भिन्न का अंश था आठ, तो हमने आठ लिख दिया, माइनस लगा है तो बीच में माइनस लगा देंगे। अब दूसरी वाली भिन्न का है अंश तीन, तो हमने तीन लिख दिया। अब आठ में से तीन को घटाएंगे तो बचेगा कितना, पाँच, और नीचे भी बचेगा पाँच। पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, एक बटे एक बोले तो एक, हो गया आंसर आपका। एक क्वेश्चन और ले लो, नौ बटे छः माइनस पाँच बटे छः। अब इसको कैसे करेंगे, तो काम वही है, आप लोग दोनों भिन्न के जो आपके हर होंगे उनको हम लिख लेंगे पहले और एक ऐसे बड़ा सा सांप बना देंगे और फिर जितने भी भिन्न दे रखे होंगे सबके अंश को आप चिन्हों के साथ में नोट करेंगे। जैसे ये नौ है तो नौ, बीच में माइनस है तो माइनस लगा दिया, पाँच है तो पाँच कर लिया। अब नौ में से जब आप पाँच को माइनस करोगे तो बचेगा कितना, चार बचेगा और बटे में छः। अब इसको आप कैंसिल कर दो, किससे होगा, पहले दो से कैंसिल करो, दो दूनी चार और दो तिया छः। अब नहीं हो पाएगा और नहीं हो पाएगा तो इसी को कह दो आंसर है, ये दो बटे तीन आपका आंसर हो गया। एक क्वेश्चन और ले लो, बढ़िया सुंदर सा। अगर आपका दे रखा है twelve upon seven minus three upon seven, ठीक है। अब इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसके लिए देखो क्या होगा, काम वही, हर को नोट कर लो, अंश को बारह, माइनस लगा है माइनस तीन। अब बारह में से तीन को माइनस करोगे बचेगा कितना, नौ, और बटे में सात, यही आपका आंसर हो जाएगा। क्या है इसमें समझने वाली बात, तो स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो उसका ले सकते हो, फिर हम लोग आपको देंगे एक होमवर्क एच डब्ल्यू, ठीक है। हाँ, तो हम इसको अब हटा रहे हैं। मुझे इश्क सिखा करके रख मार तो ना दोगे, रखो हाथ मेरे दिल पे, तुम मुझे छोड़ तो ना दोगे। क्लियर हो गया। चलिए हम लोग बात करते हैं अब एस डब्ल्यू में आपको मैं दे रहा हूँ। क्या कर रहे हो सर, क्या कर रहे हो आप? फर्स्ट क्वेश्चन है आपका seven upon five plus nine upon five plus eight upon five. Second question है आपका six upon seven plus nine upon seven plus twelve upon seven. Third question है आपका eight upon five plus six upon five plus one upon five. Fourth question है आपका eight upon three plus nine upon three plus ten upon three, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको दे रहा हूँ, क्या दे दूँ, भिन्न का घटाना, ले लो ले लो भाई, मिल रहा है, फ्री में मिल रहा है, ले लो। फाइव नंबर अगर दे रखा है आपका twenty upon three minus thirteen upon three. Six number है आपका eighteen upon five minus eleven point eleven upon five. Seven number है आपका sixteen upon nine minus twelve upon nine. और एट नंबर क्वेश्चन है आपका twelve upon ten minus one upon ten. ये क्वेश्चन आपको एस डब्ल्यू में करने हैं। अगर नहीं हो पाएंगे, कोई भी दिक्कत होगी तो कमेंट कर देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगा, ठीक है। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पहले ले लिया। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल Mohit Classes को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको एक से एक math में घुस घुस के एक एक पॉइंट मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। और रटाने की कोई यहाँ पर रटाने की कभी बात की ही नहीं जाएगी, रटना मना है यहाँ पे, ठीक। तो अगर आपको math से मोहब्बत करना है तो आपको Mohit Classes चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।